तो कैसे है आज पांच नावंबर है और आज मैं आपके लिए निफ्टी का व्यूर लेकर हूँ शे नावंबर के लिए कैसा रहेगा पोजिटिव रहेगा कुई सक नहीं और हो सकता है यहां से आपको एक बार ये दस साथ सो के ऊपर भी आपको लेकर यहां से दिखा सकता है तो आपको पेपर टेडिंग करना है तो दस शेसो का कॉल लेकर के आप पोजिशन मना सकते हैं इस सिंपल साही इसलिए बता दिया कि वोद लोग वोते वीडियो कम टाइम में देखे ज्यादा रिजॉन चाहते हैं आपको कुछ नहीं करना है दस शेसो का कॉल ले लिजे पे सब्सक्राइब करेंगे तब कुल 11625 रुपया करना है और यहां से डबल रेट आपको मिल सकता है और आपको जब भी 25 पर रिटन दे तो मार्केट में प्रॉफिट जरूर इंट्रेडे में ही बूख करें क्योंकि रान कभी और पावंदी लगा देता है ट्रम साब तो निचे जाता है फिर उपर चला जाता है और आपको सिंपल जावाद बता दू तो आप चाहें तो इसको आप 10-600 को को बना सकते हैं चली एक पांसतारिक के डीटेल में रिव्यू कर लेते हैं तो आप देखेंगे 10-524 पे लोजिंग दिया है ओपन हुआ था यह ओपन हुआ यह दस-पांस ओं ठाउन पर हाइए 10-500 ठाउन थोड़ा सा उपर हाइब हैं यह हैंगिंग में पैटर्न का व्यूव बनाए आप चार्ट पर देखेंगे तो हैंगिंग पैटर्न बना जो आदमी खड़ा है नीचे हैंगिंग लटका हूँ आदमी खड़ा है तो उपर जो मार्केट सिनर्यों बता रहा है और जो यह कॉल्पूट दर्स आ रहा है वह पोजिटिब की वर्दस आ रहा है अब यहां से रिटर्न लिया था यह वापस लिया था तो अगर इस पर भी लेगा तो इसको यहां से 10 689 10680 इसको यहां से जाना है लेकिन इस टाइंग जो जाएगा जो मेरा उपनियन है यह इसको क्रॉस करेगा और आपको 10883 तक जो चार्ट प्रेडिक्शन है यह मेरा प्रेडिक्शन है वह सकता मैं गलत हूं बहुत बड़ी बात नहीं बहुत लोग है बड़े-बड़े तिकर्जे मार्किट में इसके प् अपर बनाता तो यह अपर ट्रेंड में रहता है यहां के बाद एक लोगर बनाया है यह थोड़ी से प्रॉब्लम थी मैं ऐसा नहीं बोला हूं कि निप्टी 10100 को क्रॉस कर देगा नहीं करेगा 10400 का जो बॉटम बनाया अभी बहुत मुस्किले 10400 तोड़ना उसके लिए और आप देखेंगे तो यहां पर देखेंगे 10447 जो की 21 दिन का डेमा है इसी को तोड़ना वोटम उसके लिए इसको बीएकिस दिन का डेमा कोई नहीं तोड़ेगा लेकिन पचास दिन का जो डेमा है जो 10709 आरा दिखा रहा आपको यह वहां पर वापस लाश्ट टाइम की त तो यहां से एक पाड़न वनता है कि 17 को जो यहां पर हाई लेके फिर लोग की और वना था तो यहां से आपको ऐसा लगता है कि मुझे कि यह उपर की और जा सकता है गया परजेंग है गिराया और फिर ऊपर उठा लिया है तो लास्ट मुमेंट में इसमें रिकवरी आ गे अच्छी कासी आप देखेंगे दस पांसोचोवण पे ओपन दिखा रहा है हाई पांसोपचास का बनाया है और जहांस थोड़ा सब्सक्राइब थोड़ा सा उपर गया फिर उसको एकदम नीचे घिचकी लेके आ गया चाहसोग सब्सक्राइब और फिर वापा जाकर के उपर सब्सक्राइब बना तो समझे के आपके लिए और भी अच्छा वहां चाहें कि Old придest कि बात करें तो एंडिया विक्सु म्हist ही बहुति ही था कि है ह dużo है कि और कि जो कि यसकी है कि इसकी हुथ इसका डियोष्यसिंच्षिंट में बताता हुथ ये यहusa बूँ पैटर्न प्फ। कि अगर भी ये और सब्सक्राइब तो समझे यहां से वापस जये अच्छा का सए जंप लेने को त्यार है और हो सकता इस बात 10-800 तक जा करके वह रुखेगा तो कहीं पर भी देखेंगे तो आप खली पोजेटिविटी दीख रही है तो आप मैं अभी भी आपको 10-600 का कॉली बोलूंगा 10-800 का कॉल बोलूंगा अगर वहां नहीं जाता तो वैल्यू कब हो जाती है अब अगर आप द लेकिन इस बार जाएगा और यह 10-800 क्रॉस करने का पूरा दम रखता है और आप मान के चलिए कि जो पिछले बार छूट गया था 10 वह इस बार यह पूरा करेगा और 10-883 जो इसका 50 डेस का रिट्रेश्मेंट है वह मुझे लगता है कि यह वहीं कि आसपास 10-850 तक जा करक है 10-822 एगजेक्ट आप देखेंगे तो 100 डेमा जो बताता है यहां से वह बता रहा 10-822 तो यह अब जो टच करेगा वह 100 डेमा को टच करेगा चुकि पिछले वार अल्लेडी 50 डेमा को टच करके नीचे की रातर तो इस बार 50 डेमा को क्रॉस करेगा जो मेरा प्रेटिक्श जो गिरने वाले सेर ते उसमें सबसे जादा सिपला में गिरावट आई यह आउसी डेपुल आउसी इंडसलेंड में बीपी सेल यह गिरने वाले सेर थे और अगर हम आपको यह बता है कि एफ आई ने क्या किया है तो एफ आज देखेंगे तो 12 करोर की खरिदारी की है और 6 121 करोर की डी आई ने विक्वाली किये तो एफ आई डी आई होगे आपको और अगर हम इसको चार्ट पैटरन पर देखेंगे सिंपल जो एड़्दा मनी 29 दस पांसोचोविस पर है एड़्दा मनी को कॉल को देखते हैं 10 पांसोचोविस पर क्या बताता है तो दस पांसोच यह है आपका कॉल के साइड में इधर एक लाग उन्तिस जार का डिशन हुआ है ओपिन इंट्रेस्ट का कॉल में और पूट में दो लाग छे जार का है तो दोनों जुगे एक को आपको दिख रहा है मनें कि यह हैंगिंग बटन मतलब इंडिसिजिव टैप पर डिसीजिन कि जो भी फॉल किया था उसको जाकर कि यहां से उठाकर एक तो पहले यहां उठने की कोशिश किया और फिर यहां जाकर के कंप्लीट रूम से चार बजकर तेस बाराई बज़े से उठना चालोगी या और एक कम्प्लिट से रूप से कबर करते हुए उपर चला गया तो जो भी यहां फॉल था उसको यहां कबर कर लिया इसमें लास्ट आवर में लास्ट मोमेंट पर जाकर कि इसने कबर किया है तो यह पैटरन अच्छा बना हुआ ह अगर हम देखना चाहें तो अगर मैं इसको छोटा कर दो पंदर मिट के चार्ट पैटन पर देखो तो आप देखेंगे यह बुलिस पैटन पूरा इसके बाद ग्रीन जेनलेट होता है यह अगरे बुलिस है जो कि पूरे आवर को कवर कर लिया है यहां से जो भी फॉल है आप देखेंगे पूरा कवर किया है इसको पूरी कम्प्लीट बड़ी को कबड़ी कोई है कोई भी समय नहीं है तो बहुत ही अच्छा पैटन माना जाता है जिसमें क्यों बाइंग पैटन जैन कहीं बना है लेकिन आप देखेंगे तो ठीक है यह लोवर से थोड़ा अप लिया और इसके आपको खतम करते हुए फिर दूसरा एक आप बनाती है तो बहुत ही अच्छा पैटन बना है और कंप्लेटली यह बाइंट्रेंट सो करता है तो आप बाइंट्रेंट बनाकर रख जो जाएगा और नीचे की और आप देखेंगे तो 10 447 10 396 तो नीचे की और तो को है नी पाइवट पॉन तो इसको उपर की और यह हम समझें उपर की और जाना चाहिए से अगर अब इंडेक्स की बात कर लें इंडेक्स में आज देखेंगे कि तो सम में आपका यह था निप्टी आईटी थोड़ा पोजेटीव रहा निप्टी मेटल थोड़ा रहा और पी एश्यू बैंक सबसे ज्यादा 2.91 परसंट के साथ सबसे आगे रहा और इनिटी सेक्टर 1.51 के साथ और बाकि जब देखेंगे गिरावट मेडिया सेक्टर में ज्यादा है बाकि ओवर चलिए आप लोग को अगर किसी को पोजीशन मनानी हो निप्टी पे तो बनाइए और एक चीज कॉल पूट से देखने को मिला अगर कॉल पूट से देखने को जाए तो आप नीचे की तरह देखेंगे अनवाइंडिंग हो रहा है और ओपर की और पोजीशन बन रहा है अब आप देखेंगे 10-400 पे 13,88,000 का सबसे ज़्यादा ओपन इंड्रेस्ट है उसके बाद 19 लागा 10-500 तो अब 10-500 भी नहीं टूटेगा 10-500 ही इंपॉटेंट है और आप अगर पाइवर्टल पॉट्ट आप इसो देखे तो 10-448 जैसे आपको बताया था कि इसका 10-448 है तो व आप अपने फाइनिसर एडवाईजर से बात करें और 10-600 का जो पोजिशन है 155 रुपय पर जो मिल रहा है आपको कल ओपन होता है तो भी बाय कर सकते क्योंकि 10-800 की और जाएगा यह मैं आपको परसों से बता रहा था कि आप इसको 2-3 दिन से बता रहा है 10-600 का कॉल लीजि पचीस लगा और सपोर्ट अभी आगया 10-500 के बिच में जाने लागा है यहां पर यह दिखाए कि यह पूरा बडी कवर कर लिया बुलीस और रिवर्सल पैटर्न बना है तो कहीं से भी हमको निगटिव नहीं दिख रहा है हमको सारे जह से पोजिटिव दिख रहा है कल इसलिए पेपर ड्रेडिंग कीजिए और अगर डिर्ट इंट्री का नहीं मार्केट मेंट्री का नहीं तो अपने फैनिशल एडवाईजर से बात करके लिए धन्यवाद आपको यह विडियो देखने के लिए दन्यवाद और लोगों को और लोगों को फॉर्वाड करें शे हिए यह विडियो देखने के लिए धन्यवाद बाहुत बहुत दन्यवाद थे